बॉलकुम बैक टू मैं चैनल आज हम बनाएंगे ऐसी रेसिपी जो ना तो आज तक आपने खाई होगी और ना ही कभी बनाई होगी और ना ही यह रूस्पी आज तक आपने किसे भी चैनल पर देखी होगी भाने मी इतनी tasty और इतनी युम ही बनती है बनाने में सिर्फ 5 मिनिटे लगते हैं बच्चों से लेकर प्रोड तक सबको बहुत ही पसंद आएंगे चलिए बनाना शुरू करते हैं तो इसको बनाने के लिए यहां पर हमने लिए ब्रेट के पाथ स्लाइसिस बारी कटे हुए प्याज साथ ही यहां पर हमने लिए मजरोला चीज और साथ ही यहां पर लिए हमने कुछ कॉंस और साथ ही हमने यहां पर लिए शिमना बिर्च जिसको हमने बारी काट लिए साथ ही यहां पर हमने बारी कटा हुआ टमाटर ले लिए, और अब हम यहां पर एक बाउल ले लेंगे सब्सद्रिण को इक बाउल में डाल देंगे, हम इसमें मसरोला चीजिस नहीं डालएंगे बाकि इसमें डाल देंगे स्वीट कॉंस ऑप्शनल है अगर हैं तो आप डाल सकते हैं नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं तो बाउल में डालने के बाद अच्छी तरह से सारी सब्जियां हम मिला लेंगे तो ये लीजिए सब्जियों को हमने मिला लिए अब हम यहाँ पर चॉपिंबाड ले लेंगे और अब हमने जो ब्रेड की स्ट में ले ले लेंगे और इसके जो एजिस हैं इनको हम इस तरह से कट कर लेंगे आप जो भी एजिस कट करें उसको फेंके मन आप उसके साथ जो ब्रेड करम है वो बना कर तियार कर सकते हैं सारे ब्रेड के पीसे से हम इस तरह से एजिस को कट कर लेंगे तो ये लीजिए सारे ब्रेड से हमने एजिस कट कर लिए हैं तो इसको आप हम बेल लेंगे ब्रेड को बेल कर अच्छे तरह से हम ब्रेड को पतला कर लेंगे तो ये लीजिए सारी जो ब्रेड है इसको मैंने बेल लिये तो ये लीजिए ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हम इसको पतला करेंगे और यहां पर हम एक पीस बैट कर ले लेंगे और इसके उपर हम पीजा सोस लगा देंगे यह भी पीजा सोस मैंने घर पर तैयार की है इसकी अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं इसकी वीडियो में आपके साथ जूर शेयर करूंगी तो इसके उपर अब हम चीज सप्रेट लगा देंगे तो यह भी चीज सप्रेट मैंने घर पर बना कर त्यार की है इसको भी बनाना बहुत असान है अगर इसकी वीडियो भी आप देखना चाहते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं बभी ओर अब हमने जो सबजेओं को मिक्स करके रखा ता इस तरह से साइडे पे हम साइडों से इस तरह से पकड़ कर हम इसको अच्छी तरह से रोल कर देंगे तो यह लीजिए एक रोल हमने यहां पर बना कर त्यार कर लिए और उस तरह से हम दूसरी ब्रेट ले ले लेंगे और इसके ओपर भी हम फीजा सौस लगा देंगे और हमने जो चीज सप्रेट त्या हो चुक है अब हम सैंडुच में कर लएंगे और इसको नीचे से और ऊपर से खेह के साथ अच्छे तरह से अगर कर लेंगे हमने जो रोल्स मिना कर त्यार किए इसको हम सैंडुच में करके बीच में रख देंगे मेंकर को हम बंद कर देंगे और green light आने तक इसको हम चलाएंगे तो green light आ चुकी है तो धक्कन को हम खोल देंगे और इसके उपर थोड़ा सा इस तरह से घी हम सप्रेड कर देंगे और एक पर फिर से बंद कर देंगे 20 मिन तक इसको मैंने फिर से बंद कर दिया था तो ये लिजिए pizza bread roll ह हमारे बंकर तैयार हो चुके हैं खाने में बहुत ही tasty बनी है तो सारे रोल मैं plate में निकाल लूँगी तो आप यू cụ राई कीजिए खाने में बहुत आप बहुत ही तैस्टले लगते हैं बच्चे भी बहुत ही आराम से इनको बना तयार कर सकते हैं तो ये लिजिए हमारे pizza ब्रेड डॉल बन करता है यार हो चुके हैं खाने में इतनी टेस्टी और इतने यमी बने हैं कि अगर आपने बच्चों को एक ब्रखिला दिया तो हर बार आपके बच्चे इस तरह से बनाने की मांग करेंगे तो दोस्तों होब करती हूं वीडियो अच्छी लगेगी अच्छ